मन्नू भंडारी पर उनके पिताजी के व्यक्तित्व का विशेष प्रभाव पड़ा, साथ ही उनकी अध्यापिका शीला अग्रवाल का भी उन पर प्रभाव था। उनके पिताजी ने उन्हें घर में होने वाली राजनीतिक सभाओं में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। वह उनके साथ बैठकर सबके विचार सुनती है। उनके पिताजी साहित्य प्रेमी थे, इसलिए वह उनके पास रखी किताबें पढ़ती रहती थी। उनके पिता कई प्रकार के विचारों के स्वामी थे और उनका प्रभाव लेखिका पर पड़ा। लेखिका जब कॉलेज गई तो वहाँ पर Hindi की अध्यापिका शीला अग्रवाल से उनका परिचय हुआ। साथ में घर की राजनीतिक सभाओं से निकलकर देश की असली स्थिति से उसका परिचय करवाया। अध्यापिका शीला अग्रवाल के विचारों से उनमें नया जोश और उत्साह आया, जिसने लेखिका को अपने विचारों को दूसरे के सामने व्यक्त करने के लिए प्रेरित किया। यहाँ पर लेखिका के पिताजी की अगर बात करें तो उनके पिता रसोई को भटियार खाना कहते हैं। उनके अनुसार रसोई वह भट्टी है जिसमें औरतों की क्षमता झोंक दी जाती है। लेखिका जिस कॉलेज में पढ़ती थी उस कॉलेज के प्रिंसिपल का पत्र पिताजी के नाम से आता है और उसमें उनसे पूछा जाता है कि उस पर अनुशासन की कार्रवाई क्यों नहीं की जाए। पिताजी को इसके लिए कॉलेज में बुलाया जाता है। पिताजी उस पत्र को पढ़ कर के आग बबूला हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि उनके पांच बच्चों में से लेखिका ने उनके नाम पर दाग लगा दिया और गुस्से में कॉलेज जाते हैं, जहां पर लेखिका पड़ोस में जाकर के बैठ जाती है, जिसमें लौटने पर पिताजी के क्रोध से बच सके। परंतु जब वे कॉलेज से लौटे तो बहुत खुश थे। उनका चेहरा गर्व से चमक रहा था और घर आकर उसका कॉलेज की लड़कियों पर जो रोब है उसके बारे में उन्हें काफ़ी खुशी होती है। पूरा कॉलेज तीन लड़कियों के इशारे पर खाली हो जाता है। प्रिंसिपल को कॉलेज चलाना असंभव हो रहा है, इस बात पर उन्हें गर्व होता है। लेखिका के पिता दोहरे व्यक्तित्व के व्यक्ति थे। एक ओर वे आधुनिकता के समर्थक हैं तो दूसरी ओर औरतों को केवल रसोई तक सीमित रखना चाहते हैं और यह उनका प्रभाव उनकी माँ पर भी हम इस पाठ में देख सकते हैं। उनके अनुसार औरतों को अपनी प्रतिभा और क्षमता का उपयोग घर के बाहर भी करना चाहिए और देश की स्थिति को सुधारने के लिए भी करना चाहिए और इससे यश, प्रतिष्ठा, सम्मान सब कुछ मिलता है। पिताजी के दोहरे विचार हम इस पाठ में बिल्कुल साफ देख सकते हैं, जहां पर वह माँ के लिए अलग व्यवहार करते हैं और लेखिका के लिए और उसकी बहन के लिए अलग प्रकार से व्यवहार करते हैं। उनके पिताजी दकियानुसी विचारों के भी थे, उन्हें अपनी इज्जत से भी काफ़ी प्यार था।
औरतों को रसोई से बाहर देखना चाहते हैं और वे चाहते हैं कि लड़कियां भी लड़कों के तरह देश की स्वतंत्रता में भाग लें और औरतों की स्वतंत्रता को घर की चार दीवारी से दूर नहीं देखना चाहते थे। लेखिका के लिए पिताजी की दी हुई आज़ादी के दायरे में चलना कठिन था। यहाँ पर पिता और पुत्री की वैचारिक टकराहट जो है वह बिल्कुल साफ आप देख सकते हो। उस समय पर भारत में स्वतंत्रता का आंदोलन चल रहा था। 1946 और 47 के दिन थे और समय किसी के लिए भी घर बैठना संभव नहीं था। चारों तरफ हड़तालें हो रही थी, जुलूस चल रहे थे। हर युवा, बच्चा, बूढ़ा सब अपनी अपनी क्षमता से स्वाधीनता में अपना योगदान दे रहे थे, आज़ादी में अपना योगदान दे रहे थे। लेखिका को देश की स्थिति से परिचय उसके पिताजी ने घर में होने वाली जो उनकी सभाएं थी उनसे करवाया गया। कॉलेज में देश की स्थिति को समझने के लिए शीला अग्रवाल ने उन्हें अपने विचारों से काफ़ी योगदान दिया। अध्यापिका शीला अग्रवाल के मार्गदर्शन से मनु भंडारी ने अपनी योग्यता के अनुसार आंदोलन में भाग लिया। स्वतंत्रता आंदोलन में उन्होंने भाग लिया था और उस समय पर हड़ताल, क्लास बंद करवाना, छात्रों को इकट्ठा करना, जुलूस आदि करना, भाषणबाजी करना, मनु भंडारी ने सभी कार्य किए थे। उस समय उनकी रगों में आज़ादी का लावा बह रहा था और उस लावे ने उनके डर को समाप्त कर दिया था। उनका भय जो था वो चला गया था और स्वाधीनता आंदोलन में उन्होंने अपना योगदान काफ़ी दिया था।